प्रेंका गांधी अब पूरे तरह से चुनावी दंगल में उतर चुकी हैं और विरोधियों को उनकी भाष्णा में जवाब देना भी शुरू कर दिया है बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, सालफी विड डॉटर का नारा देने वाली बीजेपी के नेता विने कटियार ने प्रेंका गांधी को लेकर विवादि टिपणी की थी जुस पर प्रेंका गांधी ने पलटवार किया है प्रेंका ने कहा कि ये बयान आधी आवादी को लेकर बीजेपी की मानसिक्ता को दर्शाता है महिलाओं ने अपनी जगहा महनत से बनाई है दरसल विने कटियार ने प्रियंका के स्चार प्रचारक बनने पर कहा था कि प्रियंका गांधी सुन्दर महिला है अच्छा है वह प्रचार करें बहुत दिनों से निकली नहीं है लेकिन उनसे ज्यादा सुन्दर महिलाएं तो बीजेपी में है जिने हम लगा देंगे जितना प्रियंका को खुबसूरत बताया जाता है वो उतनी खुबसूरत है नहीं हमारे यहां स्मृति इरानी है जो जहां जाती है वहां फीर लग जाती है वह उनसे कहीं ज्यादा भाशन देती है तो प्रियंका गांधी अब पूरी तरह से राजनीती में सक्रिया हो गई है कल कॉंग्रिस ने इन्हें चार प्रचारक बनाया था जिसके बाद आज से ही प्रियंका ने कमान संभाल ली है आपको बता दे कि यूपी में कॉंग्रिस और सपा के गडबंधन के पीछे भी प्रियंका गांधी की एहम भूमी का बताए गई है देखते रहे डीडी बी लाइव